अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? Hope you guys all are doing well. So आज संडे था तो उठ चुकी थी मैं सुबह टाइम से ही। तो सुबह मौसम तो आज बहुत अच्छा था, मतलब ब्राइट सनी डे नहीं था, हल्के हल्के बादल थे और साथ हल्का सा ही सूरज था, बड़ा अच्छा लग रहा था। फिर फ्रेश हुई, उसके बाद फिर मैंने सोचा आज नाश्ते में अंडा खाया जाए, तो बस फिर अंडा बनाने लगी। बस सिंपल नमक वाला अंडा। कुछ लोगों को मिर्चों वाला पसंद होता है, काफ़ी लोगों को फ्राई भी पसंद होता है और कुछ लोगों को ये भी पसंद होता है। सबका अपना अपना अलग अलग टेस्ट होता है। तो बस फिर मैंने अंडे को मिक्स किया अच्छे से और मैं अंडा बनाने के लिए ऑयल डाला तवे पे। तो बस इस तरह अंडे को खिलाएँ। जैसे बचपन में बड़ा शौक़ होता था कि मतलब अंडा काफ़ी बड़ा करके खाना, उसको फैला के, वैसे ही आज उसी तरह मैंने किया। थोड़ा सा जल, जलने वाला इफ़ेक्ट आ गया था अंडे पे, लेकिन खैर बच गया, क्योंकि मुझे जल्दी थी, क्योंकि गैस चली जाती है सुबह सुबह जल्दी। तो बस फिर जल्दी में अंडा बनाया। फिर मैं नाश्ता करने बैठ गई। काफ़ी लोग नाश्ते में सालन भी पसंद करते हैं, तो मैं भी उन्हीं लोगों में से हूँ। सालन के बगैर तो मतलब नाश्ता होता ही नहीं। और चाय। उसके बाद फिर नीचे पेंट शुरू हुआ हुआ था, जैसे भाई की शादी है तो बस पेंट स्टार्ट हुआ तो फिर सफाई करवाई। इतना गंद एक दिन में। फिर मैंने सोचा कि थोड़ी सी सेल्फ़ केयर भी की जाए, तो फिर मैंने ये बेसन वाला मास्क बनाया और फेस पे लगाया। वीक में तीन चार दफ़ा तो लाजमी लगाना चाहिए। उसके बाद रोज़ वाटर, ये तो भाई मेरा जैसे मतलब एक समझे रूटीन डेली की है, लाजमी स्प्रे किया करें आप भी, स्किन इतनी अच्छी होती है, हाइड्रेट होती है। उसके बाद फेस की केयर करने के बाद मैंने सोचा थोड़ा सा आज हाथों और पाँव की भी केयर कर ली जाए।
तो मैंने फिर एक क्लीन टब लिया, उसमें मैंने थोड़ा सा गर्म पानी डाला, जितना आपके पाँव बर्दाश्त कर सकें उतना आप डालें, फिर उसमें ठंडा पानी ऐड कर लें और कोई सा भी शैम्पू इसमें ऐड कर लें। फिर थोड़ा सा शैम्पू ऐड करें, फिर उसके बाद आप थोड़ा सा मैंने नमक ऐड किया, थोड़ा सा नमक, दो तीन चम्मच नमक ऐड किए मैंने। ये बड़ा अच्छा एक्सफोलिएट करते हैं स्किन को। फिर लेमन ऐड किया, लेमन में तो आपको पता ही है कितनी अच्छी प्रॉपर्टीज़ हैं ब्लीचिंग वाली। फिर मैंने इसको अच्छे से मिक्स किया, अच्छे से मिक्स करके फिर मैंने इसमें अपने पाँव डुबो लिए। ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे के लिए, थर्टी मिनट्स के लिए आप भिगो लें पाँव इसमें। इतने अच्छे पाँव क्लीन हो जाते हैं बिल्कुल। और जो पाँव बिल्कुल ख़राब हुए होते हैं आजकल, आपको पता है सर्दियों की वजह से स्किन काफ़ी खुरदरी हो जाती है और वो भी ठीक हो जाएगी। फिर आप इसको सिंपल पानी से वॉश कर लें। उसके बाद फिर मैंने ये वाला बेसन वाला मास्क लगाया पैरों पे, क्योंकि जैसे फेस को ज़रूरत है वैसे ही हाथ और हमारे पाँव को भी इसी तरह ज़रूरत है इन्हीं चीज़ों की। तो इसको अच्छे से अप्लाई किया मैंने। फिर अगर हम इनको हफ़्ते में तीन चार दफ़ा यूज़ करते हैं तो बड़ा अच्छा रिज़ल्ट आता है इनका। अच्छे से ड्राई हो जाएँ तो फिर इसको वॉश कर लें। कितने अच्छे क्लीन हो गए मेरे पाँव। वॉश करने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है, आप या तो लोशन भी कोई भी यूज़ कर सकते हैं या आप वैसलीन यूज़ कर लें। वैसे मैं तो वैसलीन यूज़ की क्योंकि ये बेस्ट है, डीपली मॉइस्चराइज़ करती है। लोशन तो हम पाँव धोएंगे तो फ़ौरन उतर जाएगा। इसको अपने एड़ियों पे भी लगाएं क्योंकि आजकल सर्दियाँ स्टार्ट हो रही हैं तो कुछ लोगों की एड़ियाँ भी फटना शुरू हो गई हैं, लेकिन शुक्र है मेरे साथ ये मसला नहीं है। अच्छे से दोनों पाँव पे अप्लाई कर ली मैंने वैसलीन और कितने क्लीन साफ़ पाँव हो गए हैं। हफ़्ते में एक दफ़ा तो ये करना चाहिए। फिर उसके बाद मैंने वाइट कोरमा बनाया दोपहर के खाने में। इसकी रेसिपी भी मैं अपलोड करूँगी।
फिर थोड़ा सा आराम करने के बाद शाम को उठे। मौसम बड़ा अच्छा हुआ हुआ था, हल्के से बादल थे। बड़ी प्यारी सी हवा चल रही थी। ऐसा अच्छा मौसम भी कभी कभी होता है। और हमारे शहर में ख़ास तौर पे ही कभी कभी होता है। तो फिर शाम की चाय का मामूल तो तकरीबन हर घर में ही होता है। फिर मैंने चाय बनाई। काफ़ी लोग शाम को चाय पीते हैं, कुछ लोग रात को भी पीते हैं। तो बस फिर बैठ के सुकून से चाय पी। शाम को मतलब चाय ना मिले तो मतलब एक ऐसे जैसे आदत बिल्कुल हुई हुई है। ये तो लाज़मी है। उम्मीद है कि आप सबको आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अल्लाह हाफिज़।